खंबा गणी टु आल आपने नसोई में आप सभी का स्वागत है गणी चतुरती की आप सभी को हाटिक शुप काम नए तो जैसे की गणपती उस सब आ गया है और बपा हमाई सभी के घर में पधार चुके हैं तो इसी शुप अफसर पे मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बेसन के लड़ू की बहँत ही असान और सरलसी रेसिपी जिससे आप घर में ही बाहर जैसे बेसन के लड़ू बना सकते हैं तो आएए शुरू करते हैं पर इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन प किया है इसके बाद मैं ले रही हूं बेसन यहां मैंने डेड़ कप बेसन का यूज किया है यह नॉर्मली बेसन है जो हम लोग घर में खाते हैं आप इसकी कॉंटिटी अपने इसाब से कम या ज्यादा भी कर सकते हैं इस इससे आपके 10-15 लड़ू अराम से बन जाते हैं बस हमें लोग फ्लेम पे लगातार इसे चलाते हुए पकाना है जब तक कि आपके बेसन का कलर थोड़ा लाइट ब्राउन नहीं हो जाता आप चाहे तो इसमें हल्दी पी एड़ कर सकते हैं रंग के लिए मैंने यहां हल्दी क का यूज नहीं किया है बस हम इसे लगातार चलाते रहना है आप देखेंगे कि दीरे-दीरे आपके बेसन का कलर चेंज होता रहेगा और यह दीरे-दीरे अपना घी भी मैल्ट करना शुरू कर देगा जैसा कि आप देख सकते हैं यह देखिए लगबग 10-15 बाद मेरा बेसन सकके तयार है इसके बाद मैं ले रहे हूं बूरा यहां मैंने एक कटोरी बूरे का यूज किया है जब आपका बेसन पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तब ही हम इसमें बूरा एड करेंगे और इसे अच्छे से बेसन में मिक्स कर करने लग जाएंगे बस अब हम इसके लडvoorbeeld बनाना शुरू करता हैं एक गोलगी हैँ बना लेते हम इसके हादों के साहिता से यह देखे किते असानी सब्ड़ों कि हमारी हbayल नके तइयार है इसी तारीके से अपने बाद लड़ों बना लेते हैं यह देखी मैंने अपने सारे लड्डू बना के तयार कर लिये हैं लग रहे हैं लग रहे हैं एकदम भार जैसे लड्डू और कितने असानी से हमने हमारी लड्डू बना कर तयार कर लिए है तो पुम कर लेते हैं इसकी कुछ साथ सजावट तो मैं यहां यूज करें हूँ चांदी का वर्क जो सिंपल ही हमें मार्केट में मिल जाता है बस हम उसे अच्छे से इस पे कवर कर देंगे यह optional है आप चाहे तो इसे simple ऐसे भी खा सकते हैं पर हम दे रहे हैं अपने लड़ों को कुछ शाही लुक तो इसके लिए ज़रूरी है देखिए मैंने चांदी के वर्क से अपने लड़ों को cover कर लिया है यह ऐसे भी बहुत सुन्दर दिखाई दे रहे हैं कर देते हैं कुछ और एक टच तो यहाँ मैं ले रही है विप आप अपने लड़ों को सजा लेते हैं आप चाहे तो बैसन के अंदरी कट्टी मी बदाम डाल सकते हैं या उनके उपर इस तरह से सजावट भी कर सकते हैं इसके बाद मैं ले रही हूँ पिस्ता कत्रण बस पिस्ता से भी हम अपनी लड्डू को अच्छे से डेकॉरेट कर देते हैं देखिए हमारे बेसन के शाही लड्डू रेडी है देखिए कौन कह सकता है हमने घर में केवल बहुत ही असान चीजों से बना के तयार किये हैं तो आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए थैंक यूँ